हेलो दोस्तो स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल पर दोस्तो अगर आप वाटसाप के अंदर अस्टेटस लगाना चाहते हैं लेकिन नहीं लग रहा है आपको कुछ इस्तरीके की प्रोब्लम यहाँ पर देखने को मिल रही है जब भी दोस्तो आप अपने वाटसाप को ओपन करके यहाँ पर अस्टेटस लगाना चाहते हैं लेकिन नहीं लग रहा है यहाँ दोस्तो आपको दो ओप्सन देखने को मिलते हैं नोट नाओ और सेटिंग यहाँ पर अगर दोस्तो आप सेटिंग पर किलिक करते हो ठीक है तो आपके सामने आपर सेटिंग ओपन हो solution बताऊँगा ये problem है क्या और आपको क्यूं हो रही है अब दोस्तों इस problem को ठीक करने के लिए यहाँ से आपको बेक आ जाना है और आपको अपने mobile में setting को open कर लेना है setting को दोस्तो open करने के बाद यहाँ दोस्तों आपको एक option मिल जाएगा apps के नाम से ठीक है apps के नाम से option मिलेगा इस पर आप किलिक करेंगे और किलिक करने के बाद यहां दोस्तों आपको whatsapp देखने को मिल जाएगा अगर दोस्तों यहां पर आपको whatsapp देखने को नहीं मिलता है फिर दोस्तों यहां उपर आपको यह देखिए एक search bar मिलेगा search option यहाँ पर आप किलिक करेंगे और किलिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिख देना है what's up ठीक है what's up जैसे ही लिखेंगे तो यहाँ पर दोस्तो what's up आ जाएगा इस पर आप किलिक कर देंगे आपके सामने यहाँ पर दोस्तो setting open हो जाएगी अब दोस्तो यहाँ पर अगर इस तरीके से नहीं आता है ठीक है यहाँ पर भी नहीं आ रहा है तो एक तरीका और मैं आपको बताता हूँ ठीक को यहाँ से भी बेक आ जाना है अब दोस्तो आपको आना है अपने वाटस अप पर WhatsApp पर आपको क्या करना है लोंग प्रेस करना है जैसे ही दोस्तों आप लोंग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको आई बटन देखने को मिल जाएगा आपके में और तरीके से दिखा सकता है बस आपको यह आई बटन देख लेना है और आपको इस पर किलिक कर देना अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहां आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दोस्तो आ जाएगा यहां दोस्तो आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाएगी परमिसन के नाम से ठीक है परमिसन के नाम से आपको सेटिंग मिलेगी इस पर आपको क्लिक करना है क् क्लिक करने हैं आपको केमरे में ठीक है केमरे पर आपको क्लिक करना है और यहां अगर दोस्तों यह डूनोट अलो पर क्लिक कर देना है अब दोस्तों यहां से आपको बेक आना है और बेक आने के बाद दूसरी सेटिंग दोस्तों आपको करनी है यहां पर फोटो और वीडियो कर देना है ठीक है यहां पर कर देना है आप यहां से बस दोस्तों आपने permission दे दी permission देने के बाद अब दोस्तों यहां से आपको बेक आ जाना है अब दोस्तों जैसे ही आप बेक आ जाएंगे आपको WhatsApp पर किलिक करना है किलिक करने के बाद आप दोस्तों यहां से कि memory card यहांसे जो भी status आप लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं तो दोस्तों यहां से आपके mobile में permission ओफ हो रही होगी इसलिए आपके status यहां पर नहीं लग रहे होंगे लेकिन जिस तरी के से दोस्तों मैंने बताई आपको permission देनी है permission देने के बाद आपकी setting opन हो जाएगी वहां से अनलोग हो जाएगी आप अस्टेटस लगा सकते हो तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले थैंक्यू सो मच